Welcome all of you to my channel Easy IT Education. Hello दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आज मैं आप लोगों के लिए एमएस एक्सेस का बिल्कुल ही स्टार्टिंग प्रैक्टिकल एक्सरसाइज लेकर हाजिर हुआ हूं। आप लोग बहुत ही ध्यान से देखें और सुनें ताकि बीच से कोई वर्ड निकल न जाए। तो आएँ आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है first exercise on MS Access 2010 for learners. Introduction यानी परिचय। Microsoft Access एक शक्तिशाली डेटाबेस प्रबंधन प्रणाली यानी पावरफुल डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम है जो उपयोगकर्ताओं अर्थात यूजर्स को डेटाबेस बनाने और प्रतिबंधित अर्थात मैनेज करने की अनुमति देती है। इस व्यवहारिक अभ्यास अर्थात सिंपल एक्सरसाइज में हम आपको एमएस एक्सेस 2010 का उपयोग यानी यूज़ करके एक सरल अर्थात इजी डेटाबेस बनाने की प्रक्रिया यानी प्रोसेस के माध्यम से मार्गदर्शन या गाइड करेंगे। हम टेबल बनाने संबंधित संबंध पर हम टेबल बनाने संबंध परिभाषित अर्थात रिलेशन डिफाइन करने और बुनियादी अर्थात बेसिक डेटा एंट्री और पुनर्प्राप्ति कार्यों अर्थात रिकवरी ऑपरेशंस को करने के स्टेप्स को कवर करेंगे। तो आएँ आज की वीडियो की शुरुआत करें। क्रिएटिंग ए न्यू डेटाबेस, चरण एक, एक नया डे, डेटाबेस बनाना। नंबर एक, एमएस एक्सेस 2000 लॉन्च करें। नंबर टू, खाली डेटाबेस विकल्प या ऑप्शन पर क्लिक करें। नंबर थ्री, अपनी डेटाबेस फाइल के लिए एक नाम और स्थान स्पेसिफाइड करें। नंबर फोर, नया डेटाबेस बनाने के लिए Create पर क्लिक करें। Step number two, designing tables यानी चरण दो, डिजाइनिंग टेबल। नंबर एक, नेविगेशन वैन में टेबल डिज़ाइन बटन पर क्लिक करें। नंबर टू, रिलेटेड कॉलम में फील्ड नाम और डेटा प्रकार जैसे text, number, date oblique time दर्ज करके तालिका यानी टेबल के फील्ड को डिफाइन करें। नंबर थ्री, एक फील्ड का चयन करके और टूल बार में प्राइमरी की बटन पर क्लिक करके प्राइमरी की सेट करें। नंबर फोर, टेबल को मीनिंगफुल नाम देकर सेव करें। नंबर फाइव, अपने डेटाबेस के लिए आवश्यकता अनुसार अदर टेबल बनाने के लिए इन स्टेप्स को दोहराएं। Step number three, defining relationship, चरण तीन, संबंधों को परिभाषित करना।
नंबर एक, नेविगेशन फलक में डेटाबेस टूल्स टैब पर क्लिक करें। नंबर टू, रिलेशनशिप बटन पर क्लिक करें। नंबर थ्री, रिलेटेड विंडो में टेबल्स का चयन करके और ऐड पर क्लिक करके उन्हें जोड़ें। नंबर फोर, एक टेबल के प्राइमरी की फील्ड को दूसरी टेबल में रिटेल रिलेटेड फील्ड पर खींचकर और छोड़कर टेबल्स के बीच रिलेशनशिप स्थापित करें। Number five, enforce referential integrity option को सक्षम करके रेफरेंशियल इंटीग्रिटी सुनिश्चित करें। नंबर सिक्स, रिलेशनशिप विंडो बंद करें। Step number four, creating forms, चरण फोर, फॉर्म बनाना। नेविगेशन फलक में उस टेबल का चयन करें जिसके लिए आप फॉर्म बनाना चाहते हैं। Number two, create tab tab पर क्लिक करें और फॉर्म डिज़ाइन चुनें। नंबर थ्री, अपने फॉर्म के अपीयरेंस और लेआउट को कस्टमाइज़ करने के लिए फॉर्म डिज़ाइन टूल का उपयोग करें। नंबर फोर, डेटा को कैप्चर और डिस्प्ले करने के लिए टेक्स्ट बॉक्स, लेबल और बटन जैसे फॉर्म कंट्रोल जोड़ें। नंबर फाइव, फॉर्म को सेव करें और इसे मीनिंगफुल नाम दें। नंबर सिक्स, आवश्यकता अनुसार अन्य टेबल्स के लिए फॉर्म बनाने के लिए इन स्टेप्स को दोहराएं। Step number five, entering data, चरण पाँच, डेटा दर्ज करना। पिछले स्टेप्स में आपके द्वारा बनाए गए फॉर्म को खोलें। फील्ड में डेटा दर्ज करने के लिए फॉर्म कंट्रोल्स का उपयोग करें। नंबर थ्री, नेविगेशन बटनों first, last, next and end का उपयोग करके रिकॉर्ड के बीच ट्रांसफ़र करें। नंबर फोर, सेव बटन पर क्लिक करके डेटा सेव करें। Step number six, creating queries, चरण छः, प्रश्न बनाना। नंबर वन, नेविगेशन फलक में Create टैब पर क्लिक करें और क्वेरी डिज़ाइन करें। Number two, query design window में टेबल्स का चयन करके और ऐड पर क्लिक करके उन्हें जोड़ें। नंबर थ्री, उन फील्ड्स को स्पेसिफाइड करें जिन्हें आप क्वेरी रिजल्ट्स में टेबल लिस्ट से क्वेरी डिज़ाइन ग्रिड में खींचकर शामिल करना चाहते हैं। नंबर फोर, शर्तों को स्पेसिफाइड करके और टूल बार में सॉर्ट बटन का उपयोग करके क्वेरी के लिए वैल्यू और सॉर्टिंग विकल्प सेट करें। नंबर फाइव, रिजल्ट देखने के लिए क्वेरी चलाएं। Step number seven, generating reports, चरण सात, रिपोर्ट तैयार करना। नेविगेशन फलक में Create टैब पर क्लिक करें और रिपोर्ट डिज़ाइन करें।
टेब नंबर टू, उस टेबल या क्वेरी का चयन करें जिसके आधार पर आप रिपोर्ट बनाना चाहते हैं। नंबर थ्री, रिपोर्ट के लेआउट और दिखावट को कस्टमाइज़ करने के लिए रिपोर्ट डिज़ाइन टूल का उपयोग करें। नंबर फोर, डेटा प्रदर्शित करने के लिए रिपोर्ट कंट्रोल जैसे लेबल, टेक्स्ट, बॉक्स और इमेज जोड़ें। नंबर फाइव, रिपोर्ट को सेव करें और इसे स्पेसिफिक नेम दें। नंबर सिक्स, दृश्य या सीन बटन पर क्लिक करके रिपोर्ट का प्रीव्यू करें। कंक्लूजन अर्थात निष्कर्ष। इस practical एक्सरसाइज में हम एम एस एक्सेस 2010 का उपयोग करके एक सिंपल डेटाबेस बनाने की प्रोसेस से गुजरे हैं। हमने टेबल बनाने, रिलेशनशिप को परिभाषित अर्थात डिफाइन करने, फॉर्म्स को डिज़ाइन करने, डेटा एंट्री करने, क्वेरी बनाने और रिपोर्ट तैयार करने सहित आवश्यक कदमों को शामिल किया है। Thanking you all for listening me patiently. Please like, share and subscribe my channel.